तो तो राय बरिली से भी अगली ख़बरे रहा सीपाही पर शादी का जहासा देकर दुश्कर्म कारोप लगा है पूरे मामने में पीडित पक्ष कारोप है कि शिकायत के बाद भी पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की है पीडिता नयाय के लिए दर-दर ठोकरे खाती रही और ऐसे में जब उसकी हिम्मत तूट गई उसने जहर खा लिया फिलहाल यूवति का इलाज चल रहा है तस्वीरा पर आए बरिली के देख रहे हैं नौकरी लगते ही सिपाही के तेवर बदल जाते हैं और वो लगतार पिछले 6 साल से यूवति का सोशन कर रहा तो और अब उसने शादी से इंकार कर दिया पिजिशन कर दिया गया जयनकार करके उपरोशन कर दो चुछन कर दो खाहिते हैं चाहलत क्या लग रही शूवति क्या जाए बिलन है आए बरिल्टी लगते ही आए वे नाम